हेलो दोस्तों, नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए देखते हैं ECONOMICS से संबंधित PRACTICE SET। अगर आप भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो आप सही जगह पर आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सीमेंट के उत्पादन में किस राज्य का देश प्रथम स्थान है? आंध्र प्रदेश, बिहार, राजस्थान, मध्य प्रदेश। तो सीमेंट के उत्पादन में राजस्थान राज्य का देश में प्रथम स्थान है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। मध्य प्रदेश में नेपा नगर किसके लिए प्रसिद्ध है? वस्त्र उद्योग के लिए, वनस्पति उद्योग के लिए, हौजरी उद्योग के लिए या फिर अखबारी कागज उद्योग के लिए। तो मध्य प्रदेश में नेपा नगर अखबारी उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। स्वाधीन भारत की प्रथम औद्योगिक नीति जिस वर्ष घोषित की गई वह कौन से वर्ष था? उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ इक्यावन या फिर उन्नीस सौ छप्पन। तो स्वाधीन भारत की प्रथम औद्योगिक नीति जिस वर्ष घोषित की गई वह उन्नीस सौ अड़तालीस थी। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनियों को प्रोत्साहन देना, बढ़ावा देना है, यानी निजीकरण नीति को लाकर, उदारीकरण नीति को लाकर या फिर वैश्वीकरण नीति को लाकर या ये सभी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा यह सभी हो जाएगा। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत निर्माण योजना का संबंध है किससे है? अवस्था, अवस्थापना विकास से, खाद्यान्न पारिवारिक कल्याण कार्यक्रम से, उत्पादन आत्मनिर्भरता से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो भारत निर्माण योजना का संबंध अवस्थापना विकास से है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। गहन कृषि जिला कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था? उन्नीस सौ साठ से इकसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ चौंसठ से पैंसठ ईस्वी में, उन्नीस सौ छाछठ से सड़सठ ईस्वी में या फिर उन्नीस सौ सत्तर से इकहत्तर ईस्वी में। तो गहन कृषि जिला कार्यक्रम उन्नीस सौ साठ से इकसठ ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। देश में दुग्ध उत्पादन में वृद्धि लाने के उद्देश्य से सघन पशु विकास कार्यक्रम आईसीडीपी कब चलाया गया? तो यह उन्नीस सौ चौंसठ और पैंसठ में चलाया गया। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में दूध की प्रति व्यक्ति दैनिक उपलब्धता कितनी है? दो सौ चार ग्राम, दो सौ दस ग्राम, दो सौ सत्रह ग्राम या फिर दो सौ बावन ग्राम। तो भारत में दूध की प्रति व्यक्ति दैनिक उपल-, उपलब्धता दो सौ बावन ग्राम है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में किस प्रकार के रासायनिक उर्वरक की खपत सर्वाधिक है? नाइट्रोजनी, तीनों की बराबर, पोटेशिक या फिर फास्फोरिक।
तो भारत में नाइट्रोजनी के रासायनिक उर्वरक की खपत सर्वाधिक है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। आलू उत्पादन के मामले में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? पहला, तीसरा, पांचवा या फिर आठवां? तो आलू उत्पादन के मामले में भारत का विश्व में पांचवा स्थान है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर बिहार? तो भारत में सोयाबीन का सबसे अधिक उत्पादन मध्य प्रदेश राज्य में होता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। किसान कॉल सेंटर तथा कृषि चैनल का शुभारंभ कब किया गया? जनवरी 2001 में, जनवरी 2002 में, जनवरी 2003 में या फिर जनवरी 2004 में? तो किसान कॉल सेंटर तथा कृषि चैनल का शुभारंभ जनवरी 2004 में किया गया था। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय किसान उद्योग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में, सूरत में, लखनऊ में या फिर देहरादून में? तो राष्ट्रीय किसान उद्योग का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। नई राष्ट्रीय कृषि नीति का वर्णन किस रूप में किया गया है? सुनहरी क्रांति, खाद्यान्न क्रांति, रजत क्रांति या फिर इंद्रधनुषी क्रांति? तो नई राष्ट्रीय कृषि नीति का वर्णन इंद्रधनुषी क्रांति के रूप में किया गया है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। भारत का वह राज्य जो अनाज उत्पादन में अधिकतम अंशदान करता है वह कौन सा है? पंजाब, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर हरियाणा? तो भारत का वह राज्य जो अनाज उत्पादन में अधिकतम अंशदान करता है वह उत्तर प्रदेश है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स की संख्या है सोलह, अठारह, बीस या फिर इकतीस। तो भारत में एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स की संख्या बीस है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारक है कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, राज्य सरकार या इनमें से कोई नहीं। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारक कृषि लागत एवं मूल्य आयोग है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। हरित क्रांति का संबंध मुख्यतः किस फसल से है? चावल, गन्ना, दालें या फिर गेहूं? तो हरित क्रांति का संबंध मुख्यतः गेहूं फसल से। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा।
द्वितीय हरित क्रांति का संबंध किससे है? गेहूं के उत्पादन से, चावल के उत्पादन से, जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग से या फिर अधिक उपज देने वाले बीजों से। तो द्वितीय हरित क्रांति का संबंध जैव प्रौद्योगिकी के प्रयोग से, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। इस समय भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत उद्यम है कौन सा है? भारतीय रेलवे, भारतीय दूरसंचार तंत्र, भारतीय विद्युत क्षेत्र या फिर भारतीय वाणिज्यिक बैंकिंग तंत्र। तो इस समय भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीयकृत उद्यम भारतीय रेलवे है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का वित्तीय वर्ष प्रारंभ होता है एक मार्च से, एक जनवरी से, एक दिसंबर से या फिर एक अप्रैल से। तो भारत का वित्तीय वर्ष एक अप्रैल से प्रारंभ होता है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। प्रत्येक वित्तीय वर्ष से ही व्यय के प्रत्येक मद का नया मूल्यांकन करके बजट बनाना कहलाता है। Performance budget, fresh budgeting, zero based budget या फिर डेफिसिट बजट। तो प्रत्येक वित्तीय वर्ष से ही व्यय के प्रत्येक मद का नया मूल्यांकन करके बजट बनाना कहलाता है zero based budget. Option C आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में सर्वाधिक किस राज्य में शून्य आधारित बजट तकनीकी को अपनाया गया है? आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु या फिर कर्नाटक। तो भारत में सर्वाधिक आंध्र प्रदेश राज्य में शून्य आधारित बजट तकनीक को अपनाया गया। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत सरकार की कुल कर आय में सर्वाधिक योगदान होता है आयकर का, संपत्ति कर का, केंद्रीय आबकारी कर का या प्रशुल्क कर का। तो भारत सरकार की कुल आय में सर्वाधिक योगदान केंद्रीय आबकारी कर का होता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। संघीय बजट को अधिकतम आय प्राप्त होती है किससे प्राप्त होती है? आयकर से, कारपोरेट कर से, एक्साइज ड्यूटी से या फिर कस्टम ड्यूटी से। तो संघीय बजट को अधिकतम आय कारपोरेट कर से प्राप्त होती है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मॉडवेट का संबंध है किससे है? व्यापार कर से, केंद्रीय आबकारी कर से, संपत्ति कर से या फिर आय कर से। तो मॉडवेट का संबंध व्यापार कर से है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। राजकोषीय घाटे और बजटीय घाटे का अंतर किसके बराबर होता है? सार्वजनिक ऋण के बराबर, राजस्व घाटा के बराबर, मूल्यह्रास के बराबर या फिर प्राथमिक घाटा के बराबर। तो राजकोषीय घाटे और बजटीय घाटे का अंतर सार्वजनिक ऋण के बराबर होता है। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत को अधिकतम कर आय प्राप्त होती है आयकर से, केंद्रीय उत्पाद शुल्क से, आयात शुल्क से या फिर निगम कर से। तो भारत को अधिकतम कर निगम कर से प्राप्त होती है। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। केंद्र सरकार का गैर योजना व्यय का अंग नहीं है। प्रतिरक्षा व्यय, विज्ञान एवं तकनीकी विकास हेतु आवंटन, परिदान का भुगतान, ब्याज भुगतान। तो केंद्र सरकार का गैर योजना व्यय का अंग विज्ञान एवं तकनीकी विकास हेतु आवंटन नहीं है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। हाल के वर्षों में संघीय सरकार के बजट में व्यय का सबसे बड़ा मद रहा ब्याज की अदायगी। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में आर्थिक नियोजन का स्वरूप है विकेंद्रीकृत, समाजवादी और पूंजीवादी, निर्देशात्मक या ये सभी। तो भारत में आर्थिक नियोजन का स्वरूप विकेंद्रीकृत भी रहा, समाजवादी और पूंजीवादी भी है और निर्देशात्मक भी, अर्थात ऑप्शन डी ये सभी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में योजना से संबंधित सबसे पहला विचार प्रस्तुत करने का श्रेय किसे जाता है? जवाहरलाल नेहरू को, मुंबई के उद्योगपतियों को, एम विश्वेश्वरैया को या फिर श्रीमन नारायण को। तो भारत में योजना से संबंधित सबसे पहला विचार प्रस्तुत करने का श्रेय एम विश्वेश्वरैया को जाता है। ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारतीय योजना निर्माण के उद्देश्य हैं, कैसे उद्देश्य हैं? राष्ट्रीय आय में वृद्धि, बिल्कुल सही। निर्धनता निर्मूलन सही है। आय और संपत्ति में असमानताओं की घटाना, यह भी सही है। अर्थात ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। यह सभी क्वेश्चन आपके सही है। भारत में योजना की अवधारणा कब स्वीकार की गई? उन्नीस सौ सैंतालीस में, उन्नीस सौ पचास में, उन्नीस सौ बावन में या फिर उन्नीस सौ पचपन में। तो भारत में योजना की अवधारणा उन्नीस सौ पचास में स्वीकार की गई। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पंचवर्षीय योजना का अंतिम प्रारूप कौन प्रस्तुत करता है? वित्त आयोग, राष्ट्रीय विकास परिषद, वित्त मंत्रालय या फिर योजना आयोग। तो पंचवर्षीय योजना का अंतिम प्रारूप राष्ट्रीय विकास परिषद प्रस्तुत करता है। ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? राष्ट्रीय विकास परिषद की, केंद्रीय एवं राज्य सरकार की, प्रधानमंत्री कार्यालय की या फिर योजना आयोग की। तो पंचवर्षीय योजना बनाने की जिम्मेदारी योजना आयोग की थी। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में आर्थिक नियोजन कब प्रारंभ हुए? एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को, एक मई उन्नीस सौ छप्पन को, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को या फिर छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। तो भारत में आर्थिक नियोजन एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को प्रारंभ हुए थे। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में, अठारह सौ बयालीस ईस्वी में, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में या फिर उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में। तो राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में हुई थी। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा।
जन योजना का प्रारूप किसने तैयार किया था? सर अर्देशिर दलाल ने, जयप्रकाश नारायण ने, श्रीमन नारायण ने या एम एन राय ने? तो जन योजना का प्रारूप एम एन राय ने तैयार किया था। ऑप्शन डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाले व्यक्ति थे जवाहरलाल नेहरू, पीसी महालनोबिस, सुभाष चंद्र बोस या इनमें से कोई नहीं। तो राष्ट्रीय योजना समिति के अध्यक्ष पद पर नियुक्त होने वाले व्यक्ति जवाहरलाल नेहरू थे। ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो thanks for watching my video. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.